Hi guys welcome to my channel आज मैं आपके लिए बनाने जा रहा हूँ अनस्वीटेंड नेचुरल almond butter आप जो मार्केट से almond butter ख़रीदते हैं, वो बहुत ही कॉस्टली है। अप्रॉक्सीमेटली 450 रुपीज़ में हमें 200 ग्राम मिलता है। मैं उतनी ही क्वांटिटी का almond butter आपको प्योर नेचुरल अनस्वीटेंड 150 रुपीज़ में घर में सिर्फ दो से तीन मिनट में आपको बना के दिखाऊंगा और बिल्कुल वही कंसिस्टेंसी होगी जो कि मार्केट में मिलती है और इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कुछ भी मिक्स नहीं है, it's pure. चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे हम बनाएंगे अपना almond butter. के लिए मैं ले रहा हूँ वन cup almond, approximately 140 ग्राम। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी बनानी है तो आप ज़्यादा almond ले सकते हैं। हमें almonds को हमेशा सोक करके खाना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ क्या रीज़न है। जब हम almonds को सोक करते हैं तो उसके अंदर जो phytic acids है वो रिड्यूस हो जाता है और हमारे जो almonds के प्रोटीन और एसेंशियल vitamins हैं वो हमारी बॉडी में बेटर एब्जॉर्ब हो पाते हैं as comparison to unsoaked almonds. Almonds के अंदर phytochemicals होते हैं जो कि हमें इसके न्यूट्रिशंस के फुल बेनिफिट्स को डाइजेस्ट होने में हेल्प नहीं करते हैं, उसे प्रिवेंट करते हैं। Almonds के ऊपर का जो शेल, जो ब्राउन स्किन है, उसमें काफ़ी fiber होता है। जब हम इसे सोक कर लेते हैं तो वो उस को ब्रेक करने में हेल्प करता है, जिससे fiber ब्रेक होते हैं और हमारी बॉडी में इजीली डाइजेस्ट होते हैं। अब अगर हम बटर बनाने के लिए भी almond को सोक करते हैं तो हमें इसे डिहाइड्रेट करना पड़ेगा। उसके लिए हमें एक डिहाइड्रेटर की ज़रूरत पड़ेगी जो कि हम लोगों के पास इजीली अवेलेबल नहीं होगा। तो इसके लिए हम almonds को रोस्ट करते हैं, जिससे कि उसकी ऊपर की स्किन को हम थोड़ा सा ब्रेक कर देंगे ताकि हमारा phytic acid जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कैसे हम अपना बटर आगे बनाएंगे। इसके लिए मैं एक पैन ले लेता हूँ और मैं पैन को गर्म कर लेता हूँ। इसमें मैं अपने वन cup almond डाल देता हूँ और मैं इसे तब तक रोस्ट करूँगा जब तक इसकी आउटर स्किन हल्की सी गोल्डन ब्राउन और हल्की सी ब्लैकिश ना हो जाए और इसकी स्किन क्रैक ना हो जाए। ये देखिए, इस तरीके से इसकी स्किन क्रैक होने लगेगी जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। अब हम इसे अपनी मिक्सी यानी ग्राइंडर में डाल लेते हैं। मैं छोटी क्वांटिटी ले रहा हूँ, इसलिए मैंने छोटा मिक्सर लिया। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप इसे बड़ा मिक्सर भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मैं सिर्फ 30 सेकेंड की पल्स दूंगा क्योंकि ये अभी बहुत गर्म है, हीट है इसमें। फिर मैं इसे पाँच दस सेकेंड का ब्रेक दूंगा, फिर मैं इसे 30 सेकेंड की पल्स दूंगा और इसे बीच में धीरे धीरे चम्मच की हेल्प से हिला लेंगे हम इस पाउडर को।
अब ये देखिए धीरे धीरे मेरे पाउडर चिपकने लगा है, यानी कि अब इसमें से ऑयल निकलने लगा है, almond अपना ऑयल रिलीज़ कर रहे हैं। ये देखिए अब मेरा थोड़ा सा ये बन गया है पेस्ट टाइप में। अब इस तरीके से हम धीरे धीरे इसे स्पीड बढ़ा देंगे, इसकी टाइमिंग्स बढ़ा देंगे और तब तक करेंगे जब तक कि अपना पूरा ऑयल रिलीज़ ना कर दे। ये देखिए ये मेरा परफेक्ट almond butter ready हो गया है। आप इसे थोड़ा सा और पल्स करना चाहें कर सकते हैं। अब ये पूरा अच्छे से अपना ऑयल रिलीज़ कर चुका है। मेरा homemade almond butter ready है। बिल्कुल देखिए बाज़ार जैसी कंसिस्टेंसी है, कहीं पर भी आपको ये नहीं लगेगा कि ये घर पर बनाया हुआ है। चलिए बनाइए अपने घर पे ये almond butter, मुझे बताइए कैसे लगा आपको ये 100% प्योर almond butter. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.